हेलो एवरीवन, देखिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, या फिर हम क्या बोलते हैं इसको, रोटेशनल इनर्शिया। देखो इनर्शिया के बारे में आपको पता है, जब हमने बात की थी लीनियर Motion या फिर जिसको हम बोलते हैं ट्रांसलेशनल Motion. देखो लीनियर Motion तो पता ना, एक पार्टिकल अगर स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, लेकिन अगर System of Particle पूरा का पूरा लीनियर उसमें चल रहा है तो उसको क्या बोलते हैं हम, ट्रांसलेशनल Motion बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको, ट्रांसलेशनल Motion बोलते हैं, ठीक है। तो जब हमने ट्रांसलेशनल Motion की बात हमने पढ़ी है पहले, तो उसके अंदर जब इनर्शिया की बात करते हैं तो इनर्शिया क्या होता था कि एक प्रॉपर्टी किसी बॉडी की रेजिस्ट करने की, कि क्या रेजिस्ट करता है वो अपना, कि अगर वो बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहती है, अगर वो Motion में है तो वो Motion में रहना चाहती है, ठीक है। तो रेजिस्ट करने की जो प्रॉपर्टी है किसी बॉडी की, कि अगर वो Motion में है तो वो Motion में रहना चाहिए, रेस्ट में नहीं आना चाहिए खुद से। तो ये रेजिस्ट करने की प्रॉपर्टी जो होती है ये क्या होती है, इनर्शिया होती है, ये आपको पता है। जैसे कि आपने देखा होगा जब आप बस में ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है, तो बस क्या है अभी रेस्ट पे है मान लो ये, ठीक है, आप यहाँ पर हो, ठीक है, खड़े हो आप बस में, जैसे ही बस चलती है आपके साथ क्या होता है, आप बैक जाते हो ना। क्यों जाते हो बैक? क्योंकि अभी क्या थे आप, रेस्ट में थे, तो आपकी बॉडी रेस्ट में रहना चाहती है। रेस्ट की पोजीशन क्या थी, यहाँ पर थी, ठीक है। अब क्या हो गया, बस आगे चली गई, तो आपकी बॉडी उसी पोजीशन पे रहना चाहती है। समझ रहे हो इतनी बात? तो ये क्या था, इनर्शिया था, इनर्शिया ऑफ रेस्ट था। इनर्शिया ऑफ Motion की क्या है कहानी कि अगर क्या है आपकी जो ये बस है ऑलरेडी चल रही है और फिर ये रेस्ट में आई, तो जब आप खड़े हो तब आपके साथ क्या होगा, आप आगे जाओगे, समझ रहे हो, आप आगे की तरफ जाओगे। इससे क्या पता चलता है आपको कि आपकी बॉडी Motion में थी, Motion में ही रहना चाहती है, ठीक है। तो जब रेस्ट पे आई बस, तो आपकी बॉडी तो किस में रहना चाहती है, Motion में, तो वो रेजिस्ट कर रही है रेस्ट पे आने को, तो वो क्या करती है, आगे जाती है, Motion में ही जाती है। समझ रहे हो इतनी बात? तो ये था आपके पास जो इनर्शिया ऑफ Motion की कहानी, ठीक है। तो ये सब बातें आपने पढ़ी हुई हैं। मेन कहानी यहाँ क्या बात करनी है हमें कि जैसे लीनियर Motion या ट्रांसलेशनल Motion में क्या होता था आपके पास कि किसी बॉडी की रेजिस्ट करने की जो प्रॉपर्टी होती थी उसको हम क्या बोलते थे, इनर्शिया। किस चीज़ को रेजिस्ट करने की, अपने Motion को या रेस्ट वाली स्टेट को चेंज जो होता था उसको रेजिस्ट करने की जो गुण होता था या प्रॉपर्टी होती थी वो क्या है हमारा, इनर्शिया है, लीनियर या ट्रांसलेशनल Motion. तो इसी तरीके से Rotational Motion में जो प्रॉपर्टी है रेजिस्ट करने की बॉडी के, उसको हम क्या बोलते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं। क्लियर है इतनी बात? अब देखो मेन कहानी क्या है, जैसे हम समझें इसमें, जैसे ये आपके पास अगर हम ट्रांसलेशनल Motion की बात कर रहे हैं, जैसे हमारे पास ये ऑब्जेक्ट है एक, ठीक है, ट्रांसलेशनल Motion हो रहा है इसका इस तरीके से, तो अगर इसका ऑब्जेक्ट का जो मास है वो ज़्यादा है तो इसको डिफिकल्ट होगा इसकी जो स्टेट है चेंज करने के लिए। स्टेट अभी क्या है इसकी, रेस्ट है, ठीक है, तो ये रेस्ट में ही रहना चाहती है। अब हम इसमें क्या लगा रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। अब ये नहीं हो रहा आगे, ठीक है, क्योंकि इसके मास पे डिपेंड कर रही है ये चीज़, तो फोर्स हम थोड़ी सी ज़्यादा लगाएंगे तो ये आगे जाएगा, समझ रहे हो। सिमिलरली कोई हल्की चीज़ है, जैसे हम बात करें इसकी, ठीक है, तो ये क्या होगा, हल्की सी फोर्स में आगे चल जाएगा, क्योंकि इसका इनर्शिया क्या है, कम है, और ये मास इसका ज़्यादा है तो इसका इनर्शिया क्या है, ज़्यादा है, तो इसमें हमें फोर्स जो है ज़्यादा लगानी पड़ेगी क्योंकि इसका इनर्शिया ज़्यादा है, समझ रहे हो। तो यानी कि ये किस पे डिपेंड करता है इनर्शिया, मास पे, यानी कि मास जो है मेजर करता है इनर्शिया को। इसी तरीके से जो काम मास का है किसमें, ट्रांसलेशनल Motion में, वही काम जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है किसमें, Rotational Motion में। समझ रहे हो इतनी बात या नहीं बताओ?
तो देखो एक तो पहली डेफिनेशन क्या बनती है कि the property of a body to resist a change in its rotational motion. तो जो प्रॉपर्टी है बॉडी की रेजिस्ट करने की change in its rotational motion को, वो क्या है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। यानी कि अगर कोई चीज़ दे, जैसे कि हम रोटेट करवाना चाहते हैं, ठीक है, रोटेशन में घुमाना चाहते हैं, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पड़ा है रेस्ट में, तो ये बिना टॉर्क के तो ये घूमेगा नहीं, समझ लो। अगर ये रेस्ट में तो रेस्ट में रहना चाहेगा, और अगर ये चीज़ मूव कर रही है, यहाँ पर रोटेट कर रही है, तो ये रुकेगी भी नहीं खुद से, समझ रहे हो, क्योंकि रेजिस्ट करेगी वो अपनी चेंज को, change in its rotational motion. तो ये जो प्रॉपर्टी है इसको हम क्या बोलते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोलते हैं। दूसरी बात क्या है, जैसे मास जो है मेजर करता है क्या चीज़, इनर्शिया को ट्रांसलेशनल मोशन में, क्योंकि इनर्शिया कितना है वो डिपेंड करता है उसके मास पे। मास ज़्यादा है तो समझ लेना इनर्शिया ज़्यादा है, उसको डिफिकल्ट है मूव करना, क्योंकि इनर्शिया क्या है उसकी स्टेट को रेजिस्ट करता है। तो अगर वो रेस्ट में है और भारी है तो भारी से हमें पता चलता है कि उसको डिफिकल्ट है मूव करना, तो यानी कि उसमें इनर्शिया ज़्यादा है, वो रेजिस्ट ज़्यादा करेगा, समझ रहे हो। मास जिसका कम है वो रेजिस्ट कम करेगा, यानी कि उसका इनर्शिया कम है। सेम चीज़ जो मास वहाँ पर रोल प्ले करता है ट्रांसलेशनल मोशन में, वही काम यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्ले करता है किसमें, Rotational Motion में। तो ये मेजर करता है किसको, इनर्शिया को Rotational Motion में। तो यही बात लिख रखी है, quantity that measures the inertia of rotational motion of the body is called moment of inertia. क्या इतनी बात क्लियर है? अब जैसे इसको और तरीके से समझते हैं, देखो इतनी बात तो आपको समझ में आ गई कि जो काम मास का है ट्रांसलेशनल मोशन में, वो Rotational Motion में किसका है, इनर्शिया का है। क्लियर है? यानी कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है, इनर्शिया का नहीं सिर्फ किसका है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का, जिसको हम आई से लिखते हैं। देखो एक चीज़ बिल्कुल आपने ध्यान में रखनी है, क्या, जो ट्रांसलेशन मोशन में एम है उसको हम रिलेट किससे कर रहे हैं, Rotational Motion में मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई से रिलेट कर रहे हैं। क्लियर है? अब देखो इसको आपको और क्लियर होएगी कहानी, देखो किस तरीके से। जैसे आपको पता है अगर हम ट्रांसलेशनल मोशन की बात करते हैं तो एफ इक्वल टू में एम ए होता है, समझ रहे हो। तो यहाँ से अगर हम एक्सेलरेशन हम निकाल लें तो एक्सेलरेशन हमारे पास क्या आ जाएगा, एफ बाई एम, इस तरीके से आएगा। तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि जो एक्सेलरेशन, अगर एक गिवन फोर्स है तो एक्सेलरेशन किस पे डिपेंड करता है, मास पे। अगर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो ए है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है मास के, तो इसका मतलब क्या है, मास ज़्यादा है अगर, तो उसे एक्सेलरेट करना क्या है, थोड़ा मुश्किल होगा, एक्सेलरेशन उसमें कम होगा ना, मास ज़्यादा एक्सेलरेशन कम। वही चीज़ जैसे फोर्स वाली बात बताई, मास ज़्यादा तो हमें क्या करना पड़ेगा, फोर्स ज़्यादा लगानी पड़ेगी। क्यों? वही चीज़ आप हल्के में समझ सकते हो, अगर मास कम है तो फोर्स कैसी लगानी पड़ेगी हमें, कम ही लगानी पड़ेगी। लेकिन इसका उल्टा भी समझो, क्या मास अगर ज़्यादा है तो उसमें एक्सेलरेशन कम होगा, और किसी मान लो एक पर्टिकुलर फोर्स है टू न्यूटन की है, ठीक है, और मास जो है हमारे पास है फाइव के जी का, ठीक है, तो एक्सेलरेशन क्या होगा उस केस में, समझ रहे हो। और अगर हमारे पास मास हो जाए टेन के जी का, तब एक्सेलरेशन क्या होगा, फोर्स टू न्यूटन की है तो हमें पता है टेन के जी वाले में एक्सेलरेशन कम होगा ना, बात समझ रहे हो। एक हल्की चीज़ है और एक है ये भारी चीज़, ठीक है। इसमें एक्सेलरेशन क्या होगा, अगर एक गिवन फोर्स है, मैं इतनी फोर्स लगा रहा हूँ तो इसका एक्सेलरेशन ज़्यादा रहेगा, और इसमें अगर मैं फोर्स उतनी ही लगा रहा हूँ तो इसमें एक्सेलरेशन क्या रहेगा, इसका कम रहेगा। ये चीज़ आपने फॉर्मूले से भी देख ली। यही चीज़ Rotational Motion में देखो, देखो एफ को हम Rotational Motion में किससे लिखते हैं, टॉर्क से, और मास अभी अभी बताया मैंने आपको किससे लिखेंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया से, आई से। और यहाँ पर ये लीनियर एक्सेलरेशन होता है, और यहाँ पर हमारे पास क्या होगा, ये जल्दी से बताओ, एंगुलर एक्सेलरेशन हो जाएगा ए की जगह, तो ये फॉर्मूला बनता है इसका, ये अभी ड्राइव भी करेंगे हम आगे, ठीक है। अभी के लिए ये समझो, यहाँ से ये चीज़ आई, ठीक है, रोटेशनल के लिए। तो यहाँ पर भी अगर गिवन टॉर्क की हम बात करें तो यहाँ से देखो जरा, सबसे पहले तो आई क्या आ जाएगा आपके पास, यहाँ से आई नहीं सॉरी अल्फा, अल्फा ये वाला अल्फा, एंगुलर एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा हमारे पास यहाँ से टाउ अपॉन में आई। यहाँ से भी देख लो ये एंगुलर एक्सेलरेशन अगर हम देखें तो ये किस पे डिपेंड कर रहा है, ये अल्फा है, ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन का साइन है, ठीक है। अगर गिवन टॉर्क है तो वो आई पे डिपेंड कर रहा है, समझ रहे हो इतनी बात। देखो यानी कि क्या है इसका मतलब, जहां पर Moment of Inertia ज़्यादा होगा वहां एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, कम होगा, यही मतलब है इसका। Moment of Inertia मतलब ज़्यादा यानी कि रेजिस्ट करेगा वो घूमने के लिए, ठीक है, घूम रहा है, अगर अगर वो रेस्ट पे है तो वो जब उसे घुमा रहे हैं हम, ठीक है, तो वो क्या कर रहा है, रेजिस्ट ज़्यादा कर रहा है, तो यानी कि एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा उसमें, कम होगा। अगर उसका Moment of Inertia कम है तो एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा उसका, रोटेट वो ज़्यादा करेगी। जैसे कि यहाँ पर लीनियर में क्या हो रहा था, मास ज़्यादा एक्सेलरेशन कम, और मास हमारा अगर कम तो एक्सेलरेशन ज़्यादा। समझ रहे हो इतनी बात। वही कहानी यहाँ पर इनर्शिया से रिलेट करती है, अगर समझ में आ रही है आपके बात, ठीक है। तो देखो जो इसका फॉर्मूला बनता है वो क्या होता है हमारे पास, और यहीं से जो डेफिनेशन बनती थी हमारे, जैसे मास मेजर करता है इनर्शिया को लीनियर Motion में, वैसे ही quantity that measures the inertia of rotational motion of the body is called the moment of inertia, ये कहानी आ गई। अब जो इसका फॉर्मूला बनता है वो क्या बनता है कि I is equal to होता है मास इंटू में डिस्टेंस का स्क्वायर, और डिस्टेंस कहाँ से लेते हैं, एक्सिस ऑफ रोटेशन से लेते हैं। ये भी अभी कहानी आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है। अभी के लिए समझो मास इंटू में डिस्टेंस का स्क्वायर, यानी कि Moment of Inertia जो है वो हमारा मास, ये आई क्या है, Moment of Inertia, याद रखना सिंपल इनर्शिया नहीं है, मास इंटू में डिस्टेंस का स्क्वायर यानी कि आर स्क्वायर, ठीक है, आर अगर हमारा डिस्टेंस है, ठीक है। जैसे हम कह रहे हैं यहाँ पर ये मान लो यहाँ पर ये आपका मास पड़ा है, ठीक है, और ये है एक्सिस ऑफ रोटेशन ये वाली, ठीक है। तो यहाँ एक्सिस ऑफ रोटेशन से परपेंडिकुलर होता है डिस्टेंस जो कि है हमारा आर, और ये है हमारा मास एम। अब ये रोटेट कर रहा है, ठीक है, जैसे कि ऐसे समझो ये एक्सिस है, ठीक है, और इसके अलोंग जो है ये एम पड़ा है यहाँ पर इतनी दूरी पे, ये इसके ऐसे रोटेट कर रहा है, समझ रहे हो, इधर से क्लियर हो रही है इतनी बात, ठीक है। तो ये वाली जो दूरी है इसकी ये कितनी है, आर है, और ये इसके एक्सिस पे ऐसे रोटेट कर रहा है इसके एक्सिस के अलोंग, क्लियर है, ठीक है, ये समझ में आया। अब ये तो एक मास की बात थी, अगर इस तरीके से नंबर ऑफ मासेज हो जाएं, ठीक है, ये कहानी समझ में आई आपके, ठीक है। ये पूरा का पूरा रफ वर्क था जो आपको सिर्फ समझाना था यहाँ पर, ठीक है। अब जो आपने notes बनाने हैं वो यहाँ से बनाने हैं, ये वाले सब, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर बात करें कि जैसे मान लो ये आपका एक्स एक्स, ये एक्स एक्सिस है और ये क्या है आपका वाई एक्सिस है, ठीक है। यहाँ पर ये कोई ऑब्जेक्ट पड़ा है जिसमें ये रहा एम वन, ये रहा एम टू, ये रहा एम थ्री और ऐसे ये रहा एम एन, ऐसे अप टू एम एन तक हो गया, ठीक है। तो इस ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ठीक है, एक्सिस ऑफ रोटेशन ये है। जैसे इसको ऐसे समझो अब आप, जैसे तो ये एक्सिस है और इसके अलॉन्ग ये वाली चीज़ जो है इस तरीके से घूमेगी ऐसे, ठीक है। तो इसमें क्या है, जैसे मान लो यहाँ ये एम वन है, एक मास पड़ा है, यहाँ एम टू पड़ा है, यहाँ एम थ्री पड़ा है, ऐसे करते करते यहाँ तक ये एम एन हमने ले लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखो इस एक्सिस से इसकी दूरी, इस यहाँ से दूरी, ये दूरी, ये दूरी, ये डिस्टेंस हो गया, ठीक है। अब ये ऐसे घूमेंगे इस तरीके से, समझ रहे हो इतनी बात, ठीक है, क्लियर। तो ये जो डिस्टेंस होते हैं ये एक्सिस ऑफ रोटेशन से हमें लेने हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने बनाए हैं, ठीक है, क्लियर है इतनी बात, बताओ कोई दिक्कत इसमें। तो ये डिस्टेंसेस हम यहाँ पर लिख लेते हैं। ये वाला जो डिस्टेंस होगा हमारा, ये वाला, ये क्या है, आर वन हो गया, ये वाला हो गया हमारा are to, ये वाला हो गया हमारा आर थ्री और ये वाला हो गया हमारा आर, इस तरीके से, ठीक है। अब इसको हम कैसे लिखेंगे देखो ज़रा, जैसे अब ये एन नंबर ऑफ मासेस हो गए ना, ठीक है, जैसे हम डिस्क्रीट की बात करते थे, जैसे सेंटर ऑफ मास में लेते थे, ठीक है, वैसे ही। तो I is equal to में इसमें क्या होगा, देखो मास इंटू में डिस्टेंस का स्क्वायर है, पहले इसका ले लो, फर्स्ट वाले का एम वन आर वन का स्क्वायर प्लस में अगला आएगा एम टू are to का स्क्वायर, फिर क्या आएगा एम थ्री आर थ्री का स्क्वायर एंड प्लस में अप टू कहाँ तक जाएगा ये एम एन आर एन का स्क्वायर, इस तरीके से जाएगा, ठीक है। तो इसको अगर हम समेशन में लिखेंगे तो क्या आएगा यहाँ पर, इसको हम एम आई आर आई अगर लिख दें और इसका स्क्वायर है तो यहाँ ये I is equal to one से लेकर एन तक वेरी कर रहा है। मान लो अगर ये चार मासिस हैं तो वन से लेकर फोर तक, तो ये कहाँ तक चलता एम थ्री आर थ्री, फिर एक और आता एम फोर आर फोर का स्क्वायर। समझ रहे हो इतनी बात, ये चीज़ें तो क्लियर हो रही होंगी आपको, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये चीज़ तो समझ में आ गई आपके, क्लियर। जैसे हमारे पास मास इंटू में डिस्टेंस का स्क्वायर था इस यहाँ पर, तो एस आई unit जो होंगे इसके वो क्या बनेंगे, इतनी बात तो समझ रहे हो, तो डिस्क्रीट की बात है। अगर हमारा क्या है यहाँ पर कॉन्टीन्यूस मास है, अगर कॉन्टीन्यूस मास है हमारे पास तो उसमें हम क्या करते हैं फिर इंटीग्रेशन करते हैं, जिसमें ये एम जो मासिस हैं इन्फानाइट हो जाए, एन की वैल्यू इन्फानाइट हो जाए, तो यहाँ पर क्या जाता है इंटीग्रेशन आ जाती है, वो आगे हम बात करेंगे जब हम निकालेंगे, ठीक है। एस आई unit जो होते हैं इसके वो क्या होंगे देखो जरा, मास के होते हैं किलोग्राम और डिस्टेंस है ये तो ये मीटर में चलेगा और ये स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसके डायमेंशंस भी आप निकाल सकते हो, कैसे निकलेंगी डायमेंशंस बताओ जरा जल्दी से, कोई इसमें परेशानी, डायमेंशंस निकाल दो जरा। देखो मास के तो एम ही हो गए, ठीक है, और मीटर स्क्वायर यानी कि डिस्टेंस का स्क्वायर है तो ये एल स्क्वायर हो गया, और टाइम है नहीं तो टी ज़ीरो हो गया। क्लियर है, ये डायमेंशंस आ गए इसके, कोई दिक्कत इसमें बताओ, सिंपल। अब देखो फैक्टर्स क्या अफेक्ट करते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे, मतलब ये डिपेंड करता है किन फैक्टर्स पर। एक तो है मास ऑफ द बॉडी। देखो मास ऑफ द बॉडी की अगर हम कहानी कहें, जैसे यहाँ से समझते हैं इसको, देखो जैसे ये है आपके पास, ठीक है, ये इस एक्सिस के अलोंग जैसे घूम रहा है ये, ठीक है, इस एक्सिस के अलोंग, समझ रहे हो। सोचो अब ये मास जो है यहाँ पर ये फाइव के जी का है, ठीक है, तब रोटेट हो रहा है, क्लियर। अब हम इसमें बात करें अगर एक कहानी क्या कि इस फाइव के जी की जगह कितना हो जाए, हंड्रेड के जी हो जाए मास, ठीक है, तो कैसे घूमेगा, तो समझ रहे हो। तो यानी कि मास पे डिपेंड कर रहा है ना, अगर मास यहाँ पर ज़्यादा हो गया तो इसे रोटेट करना थोड़ा मुश्किल होगा, अगर मास कम है तो रोटेट करना ईजी है, यानी कि मास ज़्यादा और रोटेट करना मुश्किल, यानी कि इसका क्या है मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है इसका ज़्यादा है, समझ रहे हो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है, ज़्यादा टॉर्क देनी पड़ेगी हमें इसे रोटेट कराने के लिए। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है। और मास कम है तो यानी कि जो इसको रोटेट करना है वो ईजी है, यानी कि इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो कम है, तो इसका मतलब क्या है, इसको कम टॉर्क देनी पड़ेगी, समझ पा रहे हो। तो मास ऑफ द बॉडी पे डिपेंड करता है ये, मास से यहाँ से समझ में आ रहा है हमें, ठीक है। दूसरा क्या है, मास डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि डिस्टेंस कैसा है। जैसे हम बात करें इसमें, कि जैसे मान लो यहाँ पर हमें रोटेट करना है, ठीक है, एक मास हमने यहाँ पर रखा है, यहाँ पर इस पोजीशन पे, ठीक है, मान लो ये हमने टेन के जी का रखा, टेन के जी का यहाँ, इसकी जो दूरी है वो कितनी है, आर है, ठीक है। इसको घुमाना, समझ रहे हो, ये एक, एक प्लेट है, उसमें हमने यहाँ टेन के जी का मास रख दिया, ऐसे समझो, ठीक है। इसको घुमाना और एक ये अब हटा दिया हमने, ठीक है, अब डिस्टेंस हमने बढ़ा दिया, ये कर दिया हमने यहाँ पर, ये रख दिया मास टेन के जी का, समझ रहे हो। तब सोचो ज़रा घुमाना, तो किस में घुमाना आसान होगा, किस में मुश्किल होगा, सोचो ज़रा। ये इस वाले में आसान है घुमाना, लेकिन अगर जब यही दूर कर दिया हमने तो मुश्किल होगा, क्योंकि इसका क्या हो गया, डिस्टेंस यहाँ से ये बढ़ गया। करके भी देख सकते हो ये चीज़ आप, ठीक है। तो यहाँ से हमें ये बात पता चल कि मास डिस्ट्रीब्यूशन पे होता है, ठीक है, mass of the body M पे डिपेंड करता है, मास डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि डिस्टेंस कैसा है, ठीक है। साइज एंड शेप ऑब्वियसली बात है, जैसे ये एक रेक्टेंगल है, इसको कैसे घुमाना पड़ रहा है हमें, और अगर एक ही सर्कुलर चीज़ हो, ठीक है ना, उसको घुमाने में, ठीक है, तो वो चीज़ भी डिपेंड करती है साइज़ और शेप पे, बड़ा है या छोटा है, ठीक है। एक्सिस ऑफ रोटेशन, हाँ एक्सिस ऑफ रोटेशन की कहानी देखो ज़रा। जैसे हमारे पास यहाँ पर ये है एक्स एक्सिस और ये है क्या है हमारा वाई एक्सिस है, ठीक है। जैसे मान लो ये मास पड़ा है यहाँ पर, ठीक है, अगर हम वाई एक्सिस से देखें इसकी दूरी ये बनती है, ठीक है, और अगर हम मतलब वाई एक्सिस से देखें मतलब वाई एक्सिस के अलोंग रोटेशन हो रही है, ठीक है, तो अलग कहानी बनेगी इसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, ठीक है। लेकिन अगर हम एक्स एक्सिस के अलोंग रोटेशन कर रहे हैं तो फिर एक्स एक्सिस से हम इसका डिस्टेंस देखेंगे ना, ये अलग होगा। मान लो वाई से कुछ है और एक्स से कुछ है, समझ रहे हो, सेम की नहीं बात कर रहे हैं हम, वाई से मान लो ये थ्री का डिस्टेंस है और एक्स से ये फाइव का डिस्टेंस है, तो फिर अलग हो जाएगी ना कहानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, तो उससे वैल्यूज चेंज हो जाएंगी। तो ये चीज़ आपके समझ में आ रहा होगा, एक्सिस ऑफ रोटेशन पे डिपेंड करता है, क्लियर। तो देखो ये जो फॉर्मूला बना था यहाँ पर ये वाला हमारा, ठीक है, यहाँ से हमें क्या एक डेफिनेशन पता चलती है कि moment of inertia is defined as the sum of product of each mass with square of its distance from the axis of rotation. ऐसे ही तो निकाला है आपने, ये देखो M I and R I का स्क्वायर, क्या है, सम किया हमने सभी का, किसका, प्रोडक्ट मास का with square of its distance. देखो यहाँ पर मास और डिस्टेंस के स्क्वायर का क्या है, प्रोडक्ट है ईच मास का, समझ रहे हो ना, तो वही बात लिखी है, सम कर दिया बाद में हमने इनका सबका, ठीक है। तो ये चीज़ लिखी है, it is defined as the sum of product of each mass with square of its distance from the axis of rotation, यानी कि जो डिस्टेंस है हमारा वो कहाँ से होगा, हमेशा एक्सिस ऑफ रोटेशन से होगा। क्या इतनी बात क्लियर है बताओ, ठीक है। अब इसके देखो न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं हम यहाँ पर, तो उससे क्लियर हो जाएगी आपको कहानी। देखो जैसे हम बात कर रहे हैं find the moment of inertia from the centre of mass, clear. देखो यहाँ पर इतनी बात तो आपको क्लियर हो गई ना कि जो ट्रांसलेशनल मोशन में मास का काम था, ठीक है ना, वही काम यहाँ पर किसका है, रोटेशनल में मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है। तो ये चीज़ याद रखना, वहाँ एम सेम, यहाँ पर आई सेम। जैसे ट्रांसलेशन में एफ और रोटेशनल में क्या है, टॉर्क है, ठीक है। जैसे वहाँ वेलोसिटी we है, यहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है। वहाँ पर लीनियर एक्सेलरेशन ए होता है, यहाँ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा होता है। ये चीज़ें समझ में आई। ऐसे ही वहाँ मास होता है, यहाँ पर क्या होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी, क्लियर।
चलो आते हैं न्यूमेरिकल पे। कहते हैं find the moment of inertia from the centre of mass. Centre of mass से आपको इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। इसका मतलब क्या है, जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो क्या है, सेंटर ऑफ मास है। अब देखो ये बराबर है फाइव के जी फाइव के जी, तो इसमें हमें निकालने की जरूरत नहीं है सेंटर ऑफ मास, हमें पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल इसके मिड में होगा, यानी कि फाइव सेंटीमीटर इधर से होगा और फाइव इधर से होगा, ये हमें साफ पता है, ठीक है, अगर इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है सेंटर ऑफ मास। नहीं तो आप इजीली निकाल भी सकते थे। कैसे निकालते देखो, अगर हम सेंटर ऑफ मास की बात करें, ये फाइव के जी है और इधर से ये भी क्या है फाइव के जी है, ठीक है, और हमें पता है यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है वो कितना दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर, तो ये हम ओरिजिन मान लेते हैं, ठीक है, ये जीरो कॉमा जीरो बनते हैं और इसका डिस्टेंस क्या बनता है यहाँ पर हमारा टेन कोमा में जीरो बनता है, ठीक है, और एक्स के अलॉन्ग ही है सिर्फ ये, तो एक्स सी एम कैसे निकलता हमारा, जल्दी से बताओ। पहले ये लेते, ये हमारा एम वन है और ये वाला क्या है हमारा एम टू है, ये वाला इधर क्या हो जाता है हमारा एक्स वन और ये वाला क्या हो जाता है हमारा एक्स टू हो जाता है, ठीक है। तो देखो एम वन फाइव और एक्स वन जीरो प्लस में M two X two, M two कितना है फाइव, ये तो पता है ना सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला ये होता है, एम टू एक्स टू कितना है ये टेन है, और नीचे क्या है M one plus M two that is five plus five कितना जाता है टेन, तो फाइव इंटू जीरो जीरो और फाइव टेन का कितना होता है हमारे पास फिफ्टी और ये टेन, तो यहाँ से देख लो ये फाइव सेंटीमीटर ही आ रहा है, समझ रहे हो। तो यहाँ से सेंटर ऑफ मास कितना आ गया फाइव सेंटीमीटर पे आ गया ये, ठीक है। तो ये हमें पता चल गया था, तो यहाँ से मैंने डायरेक्टली आपको बता दिया कि सेम मास है तो ये बिल्कुल मिड में ही होगा इसका, ये हमें पता है सिमेट्री से, क्लियर है। तो अगर हम यहाँ से पता चल गया कि ये फाइव सेंटीमीटर पे है तो ऑब्वियस ही बात है आगे पूरा टेन था तो ये भी कितना है फाइव ही है डिस्टेंस, ठीक है। तो अब इनर्शिया जो हम निकाल लेंगे इसके सेंटर ऑफ मास से, ठीक है, तो वो क्या होगा, जैसे मान लो ये हमारा एम वन है, ये वाला हमारा एम टू है, ठीक है, तो यहाँ पर ये वाला मान लो आपका आर वन हो गया डिस्टेंस, ये वाला are to हो गया, ठीक है। तो इसके एक्सिस रोटेशन से ये भी फाइव सेंटीमीटर दूर और इधर भी ये फाइव, तो हमें तो फॉर्मूला पता ही है इसमें क्या होता है एम वन आर वन का स्क्वायर प्लस में एम टू are to का स्क्वायर, दो ही आएंगे क्योंकि दो हैं यहाँ मासिस, तो कितना आ जाएगा ये फाइव इंटू में फाइव का स्क्वायर प्लस में यहाँ भी फाइव है और ये भी फाइव का स्क्वायर, because ये फाइव और ये भी फाइव का ही डिस्टेंस है, ठीक है। कई बच्चे ये कहते हैं कि ये वाला तो प्लस में लेना है डिस्टेंस और ये वाला माइनस में लेना है, इसमें नहीं करते ऐसा, याद रखना मोमेंट ऑफ इनर्शिया में ऐसे नहीं लेते डिस्टेंस को प्लस और माइनस में, सिंपल आपने बस डिस्टेंस देखना है, वो यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है, ठीक। तो फाइव इंटू फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो गया और यहाँ पर भी फाइव इंटू में ये ट्वेंटी फाइव, ये वन ट्वेंटी फाइव प्लस में वन ट्वेंटी फाइव कितना आ गया टू फिफ्टी, ठीक है। अब इसमें unit देखो क्या होंगे, मास किलोग्राम में था किलोग्राम में लिख दिया, जो डिस्टेंस था वो सेंटीमीटर में था तो यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देना इस तरीके से, समझ रहे हो इतनी बात, कहीं वहाँ पर चेंज कर रहे हो इसको सेंटीमीटर को पहले किसमें मीटर में, ऐसा करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप यहाँ unit में किलोग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देना, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये important है, देखो क्या कहता है इसमें, कहता है find the moment of inertia as x is the axis of rotation in given figure. ये एक्स एक्सिस है और ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है because one metre one metre का सेम ये क्या है इसकी साइड्स हैं, ठीक है। तो एक्सिस ऑफ रोटेशन एक्स है इसकी, तो यानी कि इस एक्सिस के अलोंग इसको घुमा रहे हैं, तो इस एक्सिस के अलोंग अगर घुमा रहे हैं हम, इसका मतलब क्या है कि जो मासिस यहाँ पर पड़े हुए हैं इन सब का डिस्टेंस कहाँ से होगा, इस एक्सिस से होगा और परपेंडिकुलर होगा डिस्टेंस को, ठीक है। जैसे मान लो ये एम वन है, ये वाला एम टू हो गया हमारा मास और ये वाला एम थ्री मास हो गया, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। तो अब यहाँ पर देखो जो मेन कहानी क्या है, एम वन और एम टू की दूरी सोचो एक्स एक्सिस से क्या है, ये तो एक्स एक्सिस ही है, तो ये तो एक्स एक्सिस पे ही पड़े एम वन और एम टू, तो इसका मतलब क्या है, इनका डिस्टेंस जीरो है, तो यानी कि आर वन और are to क्या है हमारे पास जीरो है।
एम वन और एम टू कितना है हमारे पास, ये वन के जी है और ये कितना है टू के जी है, ठीक है। एम थ्री कितना है हमारे पास, थ्री के जी है, लेकिन ये वाला डिस्टेंस बताओ आर थ्री का कितना होगा। परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है तो यानी परपेंडिकुलर डालो यहाँ पर, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, और इक्विलेटरल ट्रायंगल में आपको बताया हुआ है मैंने ये जो हाइट होती है ये कैसे निकलती है, root three by two A. याद है क्या नहीं है बताओ? ऐसे अगर नहीं याद रहती है ये चीज़ तो आप पाइथागोरस भी लगा सकते हो। ये वाला ट्रायंगल ले लो, ये आपका ये ए हो गया पॉइंट मान लो, ये बी और ये सी, ए बी सी लगाओ। ये आपको पता है इसकी हाइट कहाँ होगी, ये बिल्कुल मिड में होगी इसके। अगर ये पॉइंट हम देखेंगे कहाँ होगा, इसके मिड में होगा, बिकॉज इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो ये वन है अगर पूरा डिस्टेंस तो ये वन बाई टू हो जाएगा। तो देखो जरा, हमें पता है पाइथागोरस से हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू में बेस का स्क्वायर प्लस में परपेंडिकुलर का स्क्वायर। हाइपोटेन्यूज कितनी है इसमें, वन का स्क्वायर, बेस कितना है इसमें, वन बाई टू का स्क्वायर, परपेंडिकुलर हम निकाल लेंगे यहाँ पर, वन का स्क्वायर वन माइनस में ये वन बाई टू स्क्वायर वन मतलब वन बाई फोर इधर चला जाएगा, और ये कितना आ जाएगा आपके पास फोर एल सी एम, और ये कितना आ गया आपके पास थ्री बाई फोर, और पी कितना आ जाएगा यहाँ से रूट में थ्री बाई फोर, और रूट थ्री ऊपर रह जाएगा, और फोर का रूट क्या होता है, टू होता है। तो ये पी आ गया हमारा, और नहीं तो डायरेक्ट यहाँ से भी हो सकता है, ए कितना है इसमें साइड है दैट इज़ वन, तो root by three by two into में वन कितना आ गया हमारे पास परपेंडिकुलर, यहाँ से भी रूट थ्री बाई टू आ गया। क्लियर है? तो यानी कि ये रूट थ्री बाई टू यानी कि ये क्या बन गया हमारा, आर बन गया, ठीक है। तो आर थ्री कितना आ गया इसमें, रूट थ्री बाई टू, समझ रहे हो, ये रूट थ्री बाई टू आ गया distance perpendicular that is from the axis of rotation, ये बनता है। समझ रहे हो इतनी बात, बिल्कुल सिंपल। अब कहानी, अब देखो दिमाग थोड़ा खुल गया होगा आपका, ठीक है ना, क्योंकि मास एम वन और एम टू वाले क्या हैं, जीरो पे डिस्टेंस पे हैं। तो आई कैसे निकलेगा इसमें, एम वन आर वन का स्क्वायर प्लस में एम टू are to का स्क्वायर, तीन है ना इसमें मास, तो एम थ्री आर थ्री का स्क्वायर तक जाएगा। तो एम वन कितना है हमारे पास, वन है, आर वन जीरो है, एम टू टू है, are to zero है, इसका स्क्वायर, एम थ्री कितना है हमारे पास, थ्री है, और आर थ्री कितना है, रूट थ्री बाई टू है, उसका स्क्वायर कर दिया, ये तो ज़ीरो आ गया। अब देखो थ्री रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा नीचे फोर, कितना आ रहा है थ्री थ्री नाइन बाई फोर, और unit अगर हम देखें मास के जी में है और डिस्टेंस किसमें मीटर में है, तो ये मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो ये आ रहा है आपके पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्लियर। ऐसे ही अगर हम इसमें एक कहानी ले लें कि इसकी जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है, देखो अगर हम इसमें एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो चेंज कर दें इस वाले ट्रायंगल में, मतलब मान लो ये हमारी वाई एक्सिस है, ठीक है, ये वाई एक्सिस है, इसके अलोंग रोटेशन कर दी हमने, ये थ्री के जी का था, ये टू के जी का था और ये वन के जी का था। तो अब जो डिस्टेंसेज हैं वो कहाँ से लेने पड़ेंगे हमें, वाई से लेने पड़ेंगे, ठीक है। ये वन मीटर है, ये वन मीटर है और ये भी वन मीटर है पूरी साइड, ठीक है। तो यहाँ से देखो जरा, अगर हम ये वाला एम वन ले रहे थे, ये वाला एम टू ले रहे थे और ये वाला एम थ्री ले रहे थे, तो एक्सिस ये है अब रोटेशन वाली वाई, तो इससे हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखेंगे, तो इस ये एम वन का ये परपेंडिकुलर ये बनता है, ये कितना बनेगा वन बाई टू पे बनेगा, एम टू का कितने पे बनेगा, ये भी वन बाई टू पे बनेगा। तो हमें यहाँ से पता चल रहा है आर वन आर टू कितना है, वन बाई टू है, एम वन है वन के जी और एम टू कितना है हमारा टू के जी है, ठीक है, और एम थ्री है हमारा थ्री के जी, और ये वाला डिस्टेंस बताओ अब आर थ्री वाला क्या होगा, वाई एक्सिस पे पड़ा है एम थ्री, तो वाई एक्सिस पे और वाई एक्सिस के ये लॉन्ग रोटेशन है, तो इसकी तो दूरी क्या होगी, जीरो होगी।
वैसे भी आपको पता है किसी एक्सिस पे कोई चीज़ है अगर, तो वो क्या होगा वो वहाँ पर वाई के अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो आप खुद सोचो कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेते हैं हम एक्सिस ऑफ रोटेशन से, तो ये तो यहीं पर ही पड़ा है, तो कुछ डिस्टेंस होगा क्या? क्लियर है? तो आर थ्री जीरो हो गया। तो आई देखो अब चेंज हो जाएगा, देखो फॉर्मूला में पता है एम वन वन है, R one one by two है इसका स्क्वायर, प्लस में एम टू टू है, R two one by two है इसका स्क्वायर, प्लस में एम थ्री थ्री है और आर थ्री देखो जीरो है अब इसका स्क्वायर। तो ये देखो ये वन बाई फोर आ गया यहाँ से, और ये टू इंटू में ये वन बाई फोर और ये ज़ीरो। तो देखो वन बाई फोर प्लस में टू टू ज़ा फोर, वन बाई टू और एल सी एम फोर आ रहा है यहाँ से, तो ये वन और ये टू टू ज़ा फोर कितना आ रहा है, थ्री बाई फोर आ रहा है यहाँ से मोमेंट ऑफ इनर्शिया और किलोग्राम मीटर स्क्वायर। अब देखो जैसे हमने कहा था ना कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है, इधर एक्सिस ऑफ रोटेशन पे। तो देखो यहाँ से अब समझो आप, अगर मान लो ये एक ऐसे ट्रायंगल है, यहाँ पर लेमिना ही है एक तरह का, ये प्लेट है, यहाँ थ्री के जी का, यहाँ वन के जी का और ये टू के जी का, ठीक है। यहाँ पर अब मान लो ये फिक्स कर रखे हैं हमने जो मासिस हैं, और ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है। अब इसको पकड़ के ऐसे घुमाओ, इसमें ज़्यादा आसानी होगी या इस तरीके से इसमें, खुद सोचो इस वाले में आसानी होगी घुमाने में, क्योंकि यहाँ पर हमने अब लगा दिया एक मान लो ऐसे रोड और उसके अलोंग हम घुमा रहे हैं इसको ट्रायंगल को, तो इस तरीके से घुमाना ईजी है, इसमें मुश्किल है। यानी कि अगर इसमें मुश्किल है तो यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, ज़्यादा है, और इसको आसान है घुमाना तो यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, कम है। तो देख लो अब यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ ज़्यादा आ रहा है, यहाँ कम आ रहा है। आप कहोगे ये तो पता नहीं चल रहा, डिवाइड करके देख लो, नाइन बाई फोर को करो, फोर टू ज़ा एट, वन जीरो पॉइंट लगा, फोर टू ज़ा एट, टू पॉइंट टू आ रहा है, ठीक है। अब इसको करो थ्री बाई फोर को, नहीं जा रहा, पॉइंट लगेगा, एक जीरो आ गया, फोर किस पे जाएगा ये, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट सेवन और यहाँ आ रहा है टू पॉइंट टू। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसमें ज़्यादा है, इसमें कम है। और वैसे भी आपको ये समझ में आ ही रही है कहानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन के अगर हम देखें कहानी तो उसमें क्या हो रहा है, पता चल रहा है हमें किसमें आसान होगा किसमें मुश्किल होगा घुमाना। तो जिसमें घुमाना मुश्किल है यानी कि वहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है। क्लियर हो गई होगी बातें, ठीक है। तो मेन कहानी इसमें क्या थी कि जैसे लीनियर या जो हम ट्रांसलेशनल मोशन की बात करते हैं, लीनियर और ट्रांसलेशन समझ गए ना, एक पार्टिकल मूव करता है लीनियर, ट्रांसलेशन मतलब मूव कर रहा है लीनियरली, ठीक है। ऐसे ही रोटेशनल और सर्कुलर में क्या होता है, सर्कुलर क्या है, एक पार्टिकल मूव कर रहा है, ये बताया हुआ है मैंने आपको, रोटेशन एक सर्कल में एक पार्टिकल मूव कर रहा है, लेकिन एक सर्कल में पूरा का पूरा सिस्टम ऑफ पार्टिकल ऐसे रोटेट हो रहे हैं, जैसे ये है हमारे पास, ठीक है। अब ये हम क्या कह रहे हैं इसमें कि ये इस तरीके से मूव हो रहा है, इस तरीके से, मान लो इस तरीके से भी हो रहा है मूव, ठीक है। तो यहाँ पर ये कितने सारे नंबर ऑफ क्या हैं, अगर ये इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है, कितने सारे पार्टिकल्स हैं यहाँ जो सारे ऐसे रोटेट हो रहे हैं सर्कल में, एक दो तीन चार पाँच ऐसे, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा रोटेशनल। लेकिन अगर एक सिंगल जो सिस्टम पार्टिकल है, एक सिंगल हम बात करें, अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल की बात नहीं करते, एक सिंगल पार्टिकल की बात करते हैं, जैसे कि हमारे पास जैसे मान लो सिंगल पार्टिकल ये हो गया एक, ठीक है, ये हमारा एक ऐसे सर्कल में मूव कर रहा है, that is a circular motion, but पूरा सिस्टम मूव करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, Rotational Motion बोलते हैं। तो जो मेन कहानी मैं आपको बता रहा था क्या कि जो लीनियर या ट्रांसलेशनल मोशन में जो मास का काम होता है ना, समझ रहे हो? जो काम मास का होता है इनर्शिया को मेजर करने के लिए, वो काम Rotational Motion में इनर्शिया को मेजर करने के लिए कौन करता है? Moment of inertia. यानी कि मास और मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम चीज़ है अगर हम बात करें लीनियर Motion में और Rotational Motion में, ठीक है। तो लीनियर या ट्रांसलेशनल Motion जो है वहाँ मास, और यहाँ पर क्या बात होती है हमारी moment of inertia rotational motion में। क्लियर है? ये था मोमेंट ऑफ इनर्शिया और जिसको हम क्या बोलते हैं रोटेशनल इनर्शिया। क्लियर है? कर लोगे इसको? Okay, thank you.